Hello everyone, welcome to my channel. तो देखिए आज मैं आपके लिए जो बना के आने वाली हूँ वो एकदम आसान सा तो होता ही है शायद, है ना, जो बिगनर्स हैं वो भी आराम से ना इसे बना लेंगे। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, देखिए पहले नॉट लगा लेंगे और फिर एक दो तीन चार पाँच, पाँच चेन लेंगे और ये देखिए इस तरह से ये इसे राउंड बना लेंगे। फिर एक दो तीन चेन लेंगे और यहाँ पे हम डबल क्रोशिया बनाना शुरू कर देंगे। ठीक है, तो इसमें जो टोटल हमें डबल क्रोशिया बनाने हैं वो सोलह डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो ये पूरा बना के फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमने इसमें ना सोलह डबल क्रोशिया बना लिए हैं और अब हम इस चैन में डाल के इसे इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। उसके बाद में हम एक दो दो चैन लेंगे और जो हमें अब है ना ये बनाना है वो क्या करना है, देखिए इधर से डालेंगे और ये दूसरी साइड से ऐसे निकाल लेंगे और एक हाफ डबल क्रोशिया यानी कि तीनों फंदे एक साथ निकालेंगे। फिर से इसी वाले में डालेंगे और फिर से एक हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। अब आगे वाले में जाएंगे और इसे भी इसी तरह से डाल के एक हाफ डबल क्रोशिया फिर इसी में डालेंगे और इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया। देखिए एक तरफ से डाल रहे हैं, दूसरी तरफ से निकाल के ये फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया होता है, तो ये हाफ डबल क्रोशिया हम इसमें बना रहे हैं फ्रंट पोस्ट से ही। एक एक में हमें दो दो हाफ डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो इसी तरह से हम पूरे में बना लेंगे, फिर दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए हमने है ना पूरे में इस तरह से ही डबल क्रोशिया बना लिया है और ये हमारा पीछे की साइड, एक सेकेंड आपको मैं ना ठीक से दिखाती हूँ, ब्लैक कलर में एक तो दिखता ही कम है। ये देखिए ये ऊपर की साइड में हमने पूरे में बना लिया है और ये पीछे की साइड में अलग दिखता है। ठीक है, जब आप बनाएंगे ना तो आप अच्छे से है ना समझ जाएंगे। तो ये हमने ना जहाँ पे हमने शुरू में दो चैन बनाई थी वहाँ पे डाल के ना ज्वाइन कर दिया। ठीक है, अब हम इसे यहीं पे ना कट कर देते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये ना पूरा बन गया है। अब हमने जहाँ पे ये कट किया है ना उसी के नीचे जब हम देखेंगे तो यहाँ पे हमें ना सारे के सारे जो हमने सोलह हाफ डबल क्रोशिया बनाए थे ना वो दिखाई देंगे। तो यहाँ पे डाल के हमें ये ज्वाइन करना है। ये दूसरे वाला कलर ना यहाँ पे डाल के इस तरह से ज्वाइन कर लेंगे और एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात हम इसमें ना चेन बना लेंगे। ठीक है, एक सेकंड रुकिए, इसमें दिखाई नहीं दे।
तो ये देखिए इस तरह से हमने सात चेन बना ली और अब हम फर्स्ट वाली चेन छोड़ के उससे आगे वाली चेन में एक इस तरह से सिंपल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। फिर उससे आगे वाली चेन में हमें ये हाफ डबल क्रोशिया यानी तीनों फंदे एक साथ निकाल देंगे। फिर उससे आगे वाली चेन में हमें डबल क्रोशिया बनाना है, उससे आगे वाले में भी डबल क्रोशिया और ये डबल क्रोशिया, ठीक है। और ये जो ये लास्ट वाली है इसमें भी हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। और जो सबसे लास्ट वाली ये बची है इसमें हमें इस तरह से डाल के सिंपल क्रोशिया बनाना है, ठीक है। और इसी चैन में जहाँ पे हमने ये ज्वाइन किया था ना वहीं पे डाल के इसे ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। फिर अगली चैन में जाएंगे और वहाँ पे इसे ज्वाइन कर लेंगे और फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चेन लेंगे और एक चेन छोड़ के उससे आगे वाली चेन में सिंपल क्रोशिया, फिर उससे आगे वाली चेन में डब, हाफ डबल क्रोशिया। तो ये देखिए ये हमारी एक पत्ती बन गई है। और अब इस अगले वाली में फिर से हम डबल क्रोशिया बना रहे हैं। पहले हमने एक सिंपल क्रोशिया, फिर हाफ डबल क्रोशिया और फिर डबल क्रोशिया। फिर उससे आगे वाली में हम डबल क्रोशिया, फिर उससे आगे वाले में हम चैन में फिर से डबल क्रोशिया, आगे वाले में फिर से डबल क्रोशिया और ये जहाँ पे हमने ज्वाइन किया था वहाँ पे डाल के एक सिंपल क्रोशिया और यहीं इसी चेन में हम इसे इस तरह से ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। फिर अगली चेन पे जाएंगे और यहाँ पे इसे ज्वाइन कर लेंगे और फिर से ऐसे ही हम सात चेन लेंगे, एक चेन छोड़ के पहले वाली चेन में सिंपल क्रोशिया, फिर दूसरे वाली चेन में हाफ डबल क्रोशिया और तीसरे वाली चेन में और जो ये चेन बची है उनमें हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो जैसे हमने ना ये दो पत्तियां बनाई हैं सेम वैसे ही इसमें पूरी बना लेंगे। तो जो हमने ये नीचे बनाए थे वो हमारे सोलह डबल क्रोशिया थे, तो हमारी सोलह ही ये पत्तियां बनेंगी। तो ये पूरी बना के फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये हमने ना पूरा बना लिया है और ये मेरी पूरी सोलह पत्तियां बनी हैं, ठीक है। ये देखिए अब हमने जहाँ से ये शुरू किया था ना वहीं पे डाल के ये देखिए यहाँ पे हम ये दूसरा कलर लगाएंगे, ठीक है। तो ये दूसरा कलर हम इसमें ही जॉइंट कर लेते हैं।
ये देखिए हमने ज्वाइन कर लिया और ज्वाइन करने के बाद जो हमने ये पत्ती बनाई थी ना, इसके इधर साइड ही हम इस तरह से देखिए इस तरह से लेंगे और यहीं पे डाल के हम इसमें अच्छे से ऐसे ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद में जो हमने ये पत्ती बनाई थी ना, उसकी फर्स्ट वाले में ही डाल के हाफ डबल क्रोशिया, फिर देखिए इधर साइड अगले वाले में डाल के फिर से हाफ डबल क्रोशिया, फिर उससे आगे वाले में हाफ डबल क्रोशिया, ये इस तरह से ऊपर तक हाफ डबल क्रोशिया हम बना लेंगे। और जो ये ऊपर साइड में ना जहाँ पे हमने एक चैन ली थी वहाँ पे हमने एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाया, ये दो बार, और फिर हम एक दो तीन, तीन चैन लेंगे और फिर से यहीं पे दो हाफ डबल क्रोशिया इस तरह से बना लेंगे, ठीक है। फिर हम इधर साइड आ गए हैं, यहाँ पे भी पत्ती पे हम इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह से ये हो गया। अब हम आगे वाली में भी इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। और ये नीचे जो हम दूसरी साइड गए थे ना, वहाँ पे ये सिंपल क्रोशिया से इसे ज्वाइन कर देंगे। फिर हम दूसरे वाली पत्ती पे आ गए हैं और इस पे भी हमें हर एक पे डालते हुए इसी तरह से हाफ डबल क्रोशिया बनाना है हमें इस तरह से, ठीक है। तो ये है ना, आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे ना तो आराम से ये ना बन जाएगा। तो इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया हम बनाते जाएंगे ऊपर तक, और ऊपर जाके हम जहाँ पे ये एक चैन है वहाँ पे डाल के एक हाफ डबल क्रोशिया, फिर एक और हाफ डबल क्रोशिया, एक दो तीन चैन, और फिर से यहीं पे दो हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है। फिर हम यहाँ पे आ जाएंगे और हाफ डबल क्रोशिया पत्ती की दूसरी साइड भी इसी तरह से बना लेंगे। तो मैं आपको दिखा दूं कि ये पत्ती कुछ इस तरह की दिखाई देगी, ठीक है। ये देख रहे हैं ना आप, ऐसी ही ये यहाँ तक इसमें ना पूरे में हाफ डबल क्रोशिया से ही नीचे तक आ जाएंगे और यहाँ से भी आगे की साइड में हम ऐसे ही बनाएंगे, ठीक है। ये सबसे नीचे हम सिंपल बनाएंगे और फिर दूसरी साइड में आके फिर से हाफ डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे, ठीक है, इस तरह से। तो जैसे मैंने ये दो पत्तियां बनाई हैं वैसे ही आपको ये सारी पत्तियां बना लेनी है। तो पूरी बना के फिर मैं दिखाती हूँ।
तो ये देखिए हमने ना सारी की सारी पत्तियाँ बना ली हैं। अब हम ये लास्ट में जहाँ से हमने ये शुरू किया था ना वहीं पे डाल के इसे यहीं पे, एक सेकेंड, देखिए जहाँ से शुरू किया था वहाँ पे डाल के इसे निकाल लेंगे और यहीं पे हम इसमें अच्छे से ये मैंने कट कर दिया है, नॉट लगा देंगे। ठीक है, नॉट लगा के ये देखिए ये हमारा एक एकदम घना सा और प्यारा सा है ना ये इस तरह से फ्लावर बन गया है। ठीक है, अब हमें इसमें क्या करना है आप वो देखिए। इसमें हमें ना आ, ये अब हम पीछे की साइड लेंगे। ये देखिए तो हमने जो ये फर्स्ट वाला ये ये ना जहाँ पे हमने ये किया था इसी के नीचे ये काले वाले में यहाँ पे डाल के हम ये दूसरा कलर लेंगे और इसमें जॉइंट कर देंगे इस तरह से। अब एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चैन लेंगे और देखिए ये हमने इस पत्ती के पास में ना ये जॉइन किया है, तो ये पत्ती एक दो तीन चार, ये जो चार पत्ती हम छोड़ेंगे और इसके नीचे वाले इस ब्लैक में डाल के हम इसे इस तरह से सिंपल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। ठीक है, फिर यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात चैन लेंगे और फिर से देखिए ये एक दो तीन चार, चार पत्ती छोड़ेंगे और इसी के नीचे वाले इस ब्लैक में डाल के इसे हम यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। ठीक है, सिंपल क्रोशिया से। ऐसे ही सात सात चैन लेके हमें चार पत्तियों के बाद इसे ज्वाइन करेंगे। तो ये पूरा करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमने ये एक बार चार आ, सात चेन, दो बार तीन और ये चार, तो चार बार हमारी ये आ, चेन बनी है। अब हम यहीं पे डाल के एक सिंपल क्रोशिया बना देंगे। ठीक है, बनाने के बाद देखिए इस चैन पे ले आएंगे और यहाँ पे पहले एक सिंपल क्रोशिया बनाएंगे, फिर तीन चैन लेंगे और इस चैन में जो ये सात चैन थी ना उसी में हम सात डबल क्रोशिया बना देंगे। तो ये तीन हो गए, ये चार, पाँच छः और ये सात। तो सात ये चैन थी, उसमें हमने सात ही डबल क्रोशिया बना दिए हैं। अब जो हमारा ये वाला सिंपल क्रोशिया था ना, हम इसके ऊपर इसके अंदर डाल के ऐसे हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इसी में डालेंगे दो डबल क्रोशिया और एक दो, दो चैन और फिर से इसी के अंदर दो डबल क्रोशिया, ठीक है। फिर ये चैन आ गई, इसमें हमें सात डबल क्रोशिया ही बनाने हैं ऐसे ही। ये तीन, चार, पाँच, छ और ये सात, ठीक है। अब हम फिर से जो हमने सिंपल क्रोशिया बनाया था उस पे आ गए हैं, उसमें हमें फिर से वो ही बनाना है, दो डबल क्रोशिया इस तरह से, दो चैन और दो डबल क्रोशिया, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हो गया। फिर से चैन में हम सात डबल क्रोशिया बनाएंगे और जो ये सिंपल क्रोशिया है इस पे फिर से दो डबल क्रोशिया, दो चैन, दो डबल क्रोशिया। तो ऐसे ही ये हम पूरा कर लेंगे, फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से हमने सात डबल क्रोशिया और फिर ये दो डबल क्रोशिया, दो चैन और दो डबल क्रोशिया, ऐसे ही हमने ना ये चारों चैन में बना लिए हैं। और लास्ट वाला जो ये सिंपल क्रोशिया था उस पर भी हमने दो डबल क्रोशिया, दो चैन और दो डबल क्रोशिया बना लिए हैं। अब हम इसे यहाँ पे डाल के ज्वाइन कर देंगे। फिर यहाँ पे तीन चैन लेंगे और डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे, ठीक है। इस तरह से ये पूरे जितने भी हैं सब में एक एक डबल क्रोशिया हम बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। अब जो ये हमारा आ, ये आया है जो दो डबल क्रोशिया और दो चैन थी, तो उसमें हम देखिए इसमें इस तरह से पहले एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर जो ये चैन है उसमें हमें देखिए इस तरह से दो डबल क्रोशिया बनाने हैं, फिर दो चैन लेनी है और फिर से दो डबल क्रोशिया हम इसमें बना लेंगे। और फिर अगले वाली चैन से ऐसे ही एक एक डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। तो जो ये हमारे सात डबल क्रोशिया है ना यहाँ पे, ये ऊपर वाली लाइन में ना आठ हो जाएंगे, ठीक है। मतलब एक इधर से एक इधर से बढ़ेगा तो सात आठ नौ हो जाएंगे, ठीक है।
ये देखिए यहाँ पे ना, ये देखिए ये एक इधर बढ़ गया और एक हमारा इधर बढ़ेगा, तो सात के ऊपर नौ होंगे, नौ के ऊपर हमारे ग्यारह होंगे। ऐसे ही हमें ये तीन लाइनें पूरी करनी है। तो ये पूरा करके फिर मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसमें ना तीन लाइनें बना ली और ये पीछे की साइड में अच्छे से हमारा बन गया और ये देखने में कुछ ऐसा लग रहा है, ठीक है। अब हमें इसमें क्या करना है आप वो ध्यान से देखिए। जैसे यहाँ पे हमें ना इस तरह से तीन चैन लेंगे, ठीक है, और तीन चैन लेके हम है ना ये वाली चैन छोड़ेंगे और इससे आगे वाली चैन में डाल के एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर एक चैन लेंगे, एक चैन छोड़ेंगे और आगे वाली चैन में ना डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से एक चैन लेंगे, एक छोड़ेंगे और आगे वाली चैन में डबल क्रोशिया। तो ये इस तरह से हमें अब आगे वाला बनाना है, ठीक है। इस तरह से एक चैन छोड़नी है और आगे वाली चैन में डाल के डबल क्रोशिया बनाना है और एक एक चैन हमने पूरे में ले ली है, ठीक है। अब हम यहाँ पे एक चैन लेके और इसके बीच में फिर से एक डबल क्रोशिया, एक चैन और एक डबल क्रोशिया, ठीक है। फिर यहाँ पे क्योंकि ये दो हो गई हैं इस चैन में, यहाँ पे एक दो, दो चैन लेंगे और इसी में डाल के हम पहले एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चैन लेंगे और यहीं पे डाल के एक और डबल क्रोशिया बना देंगे, ठीक है। इस तरह से हो गया। उसके बाद में फिर से एक चेन लेंगे और यहाँ पे देखिए एक चेन छोड़ेंगे और इससे आगे वाली चेन में डाल के डबल क्रोशिया बना देंगे। फिर एक चेन लेंगे, एक चेन छोड़ेंगे और इससे आगे वाले में दो डबल, एक डबल क्रोशिया बना देंगे। फिर एक चेन ली, एक छोड़ी और फिर से एक डबल क्रोशिया। तो कहने का मतलब ये है कि हमें यहाँ पे ना सभी के बीच में एक एक चैन लेनी है और जब हम यहाँ पे ऐसे बनाएंगे तो यहाँ पे बीच में एक चैन ये वाली छोड़ देंगे, ठीक है। तो ये देखिए ये कुछ इस तरह का दिखाई देगा, ठीक है। तो ऐसे ही हमें इसके ऊपर की तीन से तीन लाइनें बना लेनी है सेम तरीके से। जैसे ना हम यहाँ पे ना आएंगे दोबारा तो ये जो बीच वाला है इसमें सेम वैसे ही बनाना है जैसे हमने ये बनाया है। पहले एक डबल क्रोशिया, फिर एक चैन, फिर एक डबल क्रोशिया और उसके बाद में फिर दो चैन लेंगे और फिर एक डबल क्रोशिया, फिर एक चैन और फिर एक डबल क्रोशिया। तो ये कोने पे हमें इस तरह से बनाना है। तो इसी तरह से और इससे अगले वाली लाइन में मैं अभी आपको दिखाती हूँ कि इसमें हमें आगे वाली में चैन नहीं छोड़नी है, वो कैसे बनाना है।
तो ये देखिए, ये हमने ना इसी तरह से ना लाइन पूरी कर ली है। सेम तरीके से वही एक चैन छोड़ते हुए सब में एक एक चैन बना ली और ये यहाँ पे जोड़ दिया। अब हमें क्या करना है, हमें ना ये बीच में नहीं बनाना है। अब हम जो ये डबल क्रोशिया है ना, इसी के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक चेन लेंगे, फिर अगले वाले डबल क्रोशिया के ऊपर ही डबल क्रोशिया हम बनाएंगे इस तरह से। ठीक है, आपको ये अच्छे से समझ आ गया कि ये हमें ना किस तरह से बनाना है। ये देखिए, हर एक के ऊपर ही हमें बढ़ा मतलब बनाना है ये इस तरह से। तो जैसे ये देखिए कोने में आ गए, तो हम इसके ऊपर ही इस तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम यहाँ पे ना आ गए तो यहाँ पे एक चेन लेंगे और ये जो दो चेन है इनके बीच में हम इस तरह से ही बनाएंगे। देखिए पहले एक डबल क्रोशिया बनाया, फिर एक चेन ली, फिर एक डबल क्रोशिया, और अब यहाँ पे दो डबल क्रोशिया, फिर एक सॉरी दो चेन और एक डबल क्रोशिया, फिर एक चेन और फिर से एक डबल क्रोशिया, फिर एक चेन ली और ये डबल क्रोशिया के ऊपर ही डबल क्रोशिया हमें बनाना है। ठीक है, तो ये आप है ना ध्यान रखना कि ये हमें ना डबल क्रोशिया कहाँ पे बनाने हैं। ठीक है, तो इस तरह से ही हमें ये आगे की एक लाइन और बनानी है। जैसे ये एक हो गई, ये चेन वाली, ये दो हो गई और एक और हम बना लेंगे। तो ये बना के फिर दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये पूरा का पूरा इतना हमारा बन गया है। अब हमें आगे क्या करना है, ये देखिए ये हमें ना दूसरा कलर यूज़ करना है और मैं आपको इसमें दिखा दूं कि ये यहाँ तक मैंने बना के अब इसे यहीं पे ना कट कर देंगे। अब हमें क्या करना है, किसी भी कोने से, ये देखिए यहाँ से जैसे ये कोना है तो इसके जो ये बराबर वाला है यहाँ से डाल के हम इसे ज्वाइन करेंगे। ठीक है, इस तरह से ज्वाइन कर लिया। उसके बाद में एक चेन लेंगे और आगे वाले में डाल के एक से हाफ डबल क्रोशिया बना देंगे। फिर एक चेन लेंगे और आगे वाले में एक हाफ डबल क्रोशिया, एक दो, दो चेन और फिर से यहाँ पे हाफ डबल क्रोशिया। ठीक है, उसके बाद में एक चेन, फिर एक हाफ डबल क्रोशिया। ये हमें ना अब यहाँ बनाना है, इसके ऊपर नहीं बनाना है। ठीक है, फिर एक चेन, एक हाफ डबल क्रोशिया, एक चेन, एक हाफ डबल क्रोशिया। तो ये जो टोटल हो गए हैं इस कोने के बाद एक दो तीन, तीन हो गए हैं। अब हमें क्या करना है, देखिए जो ये आगे वाला है ना, इसके जस्ट नीचे वाला, इसमें हम डालेंगे और एक बार फंदा crochet के ऊपर और ये दो बार, ठीक है। उसके बाद में जिसमें हमने लिया है उसके जस्ट नीचे के बराबर वाला, यानी कि देखिए इसके नीचे वाला हमने ये लिया था, इसके जो आगे वाला है उसके नीचे वाला तीसरे नंबर का जो ये लाइन है उसमें डालेंगे इस तरह से। और ये थोड़ा सा खींच के एक बार crochet के ऊपर, फिर से एक बार खींचेंगे, दो बार ये crochet के ऊपर हमने ले लिया है। फिर देखिए हमने यहाँ पे लिया है इसके जो ये बराबर वाला है उसके ऊपर वाला, यानी कि जियो हमने इधर लिया था ना उसका बीच का एक छोड़ेंगे और इसके इधर वाले में डाल के हम दो बार फिर से फंदे crochet के ऊपर ले लेंगे। तो ये हम कुछ इस तरह से लेंगे, ये आपको दिखाई भी दे रहे होंगे इस तरह से लेके, और इन सबको हम एक साथ निकाल देंगे, ठीक है। फिर एक चेन लेंगे और जो ये अगले वाली ये दिखाई दे रही है ना, इसी में डाल के एक हाफ डबल क्रोशिया, फिर से एक चेन, एक हाफ डबल क्रोशिया, एक चेन और एक हाफ डबल क्रोशिया, ठीक है। अब हमें जो फंदे लेने हैं वो आप थोड़ा सा ध्यान से देखिए, मैं ना जूम करके आपको दिखाती हूँ, ये देखिए, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे ले लिया है, ठीक है। अब हमें जो लेना है वो इसके आगे वाले के नीचे वाला, यहाँ पे लेंगे दो बार, फिर इसके बराबर वाले के नीचे वाला, ये जो थर्ड वाला यहाँ पे लेंगे, और उसके वाला ये इधर साइड, ये देखिए जहाँ पे हमने इसमें लिया था इसी का ये बीच वाला छोड़ के इसके आगे वाले में यहाँ पे। तो जो हमें तीनों लेने हैं वो एक बार यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ, इस तरह से लेने हैं, ठीक है। ये वाले जो हमने लिए थे वो मैंने रख के आपको एक बार अच्छे से समझा दिए हैं, ठीक है। तो ये देखिए एक बार और ये दो बार फंदे crochet के ऊपर, फिर ये देखिए नीचे वाले में जाएंगे और यहाँ पे भी हम एक दो बार फंदे crochet के ऊपर, ठीक है। फिर हम देखिए ये वाला छोड़ेंगे, इसमें हम फंदे इस तरह से दो बार crochet के ऊपर, और इन सबको एक साथ हम अब निकाल देंगे, ठीक है। फिर एक चेन लेंगे और ये इसी में डाल के हम हाफ डबल क्रोशिया, एक चेन, हाफ डबल क्रोशिया, एक चेन, हाफ डबल क्रोशिया, तो ये तीन हो गए। अब हम फिर से ये नीचे वाले में डाल के फिर से फंदा दो बार crochet के ऊपर, फिर यहाँ पे दो बार crochet के ऊपर और फिर ये लास्ट वाला यहाँ पे दो बार फंदे crochet के ऊपर। जब आप बनाने लगेंगे ना तो आपको अच्छे से ना ये समझ आ जाएगा और आप सही से बना पाएंगे। तो ये एक हाफ डबल क्रोशिया, फिर अगले वाले में एक और, फिर उससे अगले वाले में एक और। लेकिन यहाँ पे देखिए एक ही बचा हुआ है और ये हमारा बीच आ गया है, तो यहाँ पे हम ये वाला डिज़ाइन तो बना नहीं सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक बार और ये हाफ डबल क्रोशिया बना देंगे। फिर एक चैन लेके और कोने पे हमें वही करना है, एक हाफ डबल क्रोशिया, दो चेन और एक हाफ डबल क्रोशिया। फिर से चैन लेंगे और अब तीन चैन में हम तीन हाफ डबल क्रोशिया लेंगे इस तरह से। और अब हमें क्या करना है, यहाँ पे ये देखिए फिर से इसी तरह से हमें लेना है जैसे हमने पीछे लिया है, ठीक है। ये देखिए, और इन सबको हम एक साथ निकाल देंगे और फिर से हाफ डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह से ये बन जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से हम यहाँ से यहाँ तक, ये देखिए ये यहाँ से यहाँ तक और ये यहाँ तक और ये यहाँ तक, तो ये पूरा हम बना लेते हैं। उसके बाद मैं दिखाती हूँ कि आगे हमें क्या करना है। तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये पूरा का पूरा बन गया है, ठीक है। अब हमें इसमें क्या करना है, देखिए जहाँ से हमने ये शुरू किया था वहाँ पे डाल के इसे ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। अब हमें क्या करना है, देखिए पीछे की साइड में ऐसे डालना है, फंदे को लेना है और इन्हें निकाल देना है, ठीक है। ये देखिए इस तरह से पीछे की साइड में, ठीक है। ये देखिए इस तरह से ये पीछे की साइड में डाला, ये निकाला और इसे निकाल दिया। इन दोनों के देखिए बीच में ऐसे डालेंगे और ये निकाल देंगे, तो ये हमारी कुछ इस तरह की डोली सी बन के ना तैयार हो जाएगी, ठीक है। और जो ये एक चैन है ना उसमें हमें ये दो बार बनाना है, ठीक है। देखिए जैसे ये चैन में हमने डाला, ये बना दिया, फिर इसी में डालेंगे और एक बार और बनाएंगे, ठीक है। फिर आगे वाले में डालेंगे ये इस तरह से, ठीक है। ये हम ऐसे ही ये बनाते जाएंगे। तो ये पूरे में ये कोने पे भी हमें सेम बनाना है ऐसे ही, इसमें कुछ घटाना बढ़ाना नहीं है, और चारों तरफ हम ऐसे ही बना लेंगे। तो पूरा बना के फिर दिखाती हूँ।
तो ये देखिए हमने ना ये पूरा का पूरा बना लिया है। अभी हम है ना जब इस फूल को ठीक करेंगे तो ये बिल्कुल सेट रहेगा, ठीक है। और ये देखिए पूरे में ये डोली बन गई है। अब हमें है ना इसमें क्या करना है, ये देखिए जहाँ पे हमने ये शुरू किया था वहाँ तक बना ली है। अब हम इसमें ना ऐसे पीछे की साइड जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे डाल के इसे इस तरह से ज्वाइन कर देंगे नीचे की साइड में, जो ये सिंपल crochet है ना यहाँ पे। फिर एक दो, दो चेन लेंगे और हमें क्या करना है कि इस तरह से है ना, ठीक है, और यहीं पे डाल के इस तरह से हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये देखिए ऐसे है ना, देखिए जहाँ पे हमने ये किया है ये इधर साइड से ऐसे डालना है और यहाँ पे डाल के हम ऐसे ना डबल क्रोशिया, इसमें ना दो डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से, ठीक है। ये देखिए तो ये हम है ना ऐसे ही इसमें पूरे में डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। तो जो हमें डबल क्रोशिया बनाना है वो एक इस साइड में पूरे में और यहाँ पे भी सेम तरीके से बनाएंगे, ठीक है। और ये और ये एक साइड ऊपर की हम छोड़ देंगे, ठीक है। तो ये पूरा करके फिर दिखाती हूँ मैं आपको। तो ये देखिए हमने ना पूरे में इसमें ना तीनों साइड ये डबल क्रोशिया बना लिया और एक साइड हमने ऐसे ही छोड़ दिया है, ठीक है। ऐसा ही हमने एक और बना लिया है सेम टू सेम, और इसके भी तीनों साइड पे हमने ये डबल क्रोशिया बना लिया है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ये देखिए इस तरह से हम इसे ऐसे रख लेंगे, ये इधर साइड और ये इधर साइड, ठीक है। और इन्हें आपस में हम अब जोड़ेंगे। तो इसे हमें कैसे जोड़ना है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो इसे जोड़ने के लिए हमें क्या करना होगा, ये देखिए ये आपस में इस तरह से ये जोड़ दिया। फिर हमें क्या करना है, ये देखिए एक बार इधर से लेना है, एक बार इधर से लेना है और यहाँ पे सिंपल क्रोशिया बना देना है। फिर अगले वाले पे जाएंगे, फिर देखिए एक इधर से, ये इधर से और ये सिंपल क्रोशिया, ठीक है। फिर एक चेन और फिर दोनों में डाल के सिंपल क्रोशिया, एक चेन, फिर दोनों में डाल के सिंपल क्रोशिया, एक चेन, फिर से दोनों में डाल के सिंपल क्रोशिया और एक चेन। तो ये देखिए इस तरह से ये जुड़ जाएगा। तो इसे ना पूरे में हम ऐसे ही जोड़ लेंगे यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद क्या करना है वो मैं दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये दोनों तरफ से ना मैंने तीनों तरफ से अच्छे से ना सिल लिया है और ये देखिए काफ़ी बड़ा बन गया ना, पूरा का पूरा ये तैयार हुआ है और देखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है, ठीक है। तो अब इसमें ना इसकी हम बेल्ट बनाएंगे। तो इसकी बेल्ट बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, ये देखिए ये ग्रीन वाली ऊन है ही और इसके साथ ही हम जो है ना ये ऑरेंज वाली जो ऊन है ये भी इसमें अटैच कर देंगे, इसी में जोड़ देंगे ये, ठीक है। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। अब इन दोनों को पकड़ लेंगे और दोनों को पकड़ के यहाँ पे ना इस तरह से जॉइंट कर देंगे और जॉइंट करने के बाद देखिए फंदा ऐसे है ना crochet के ऊपर लेंगे और यहीं पे डाल के एक बार और crochet के ऊपर, एक बार और, तो ये तीन बार हो गया और इन सबको हम एक साथ निकाल देंगे। फिर से फंदे को ऐसे खींचेंगे और इसके बीच में ऐसे डाल के बार और फंदे crochet के ऊपर एक बार और, तो ये तीन बार हो गया और इन सबको हम एक साथ इस तरह से निकाल देंगे। फिर से ऐसे ही करेंगे और ऐसे ही हम इसकी है ना पूरी की पूरी बड़ी बेल्ट बना लेंगे। तो ये पूरा बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि आगे क्या करना है। तो ये देखिए ये यहाँ तक ये पूरा बन गया है और अब हम इसे ना दूसरे साइड में डाल के ना इस तरह से ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। ये देखिए ऐसे यहीं पे इसे कट कर देंगे और ये देखिए हमारी ये बेल्ट बन के ना पूरी रेडी हो गई है। मैंने इसे ना तो ज़्यादा लंबा रखा है और ना ही बहुत छोटा सा रखा है जिससे ये ना ना लगे। तो ये यहाँ से कट करके और इसे दिखा के ना दिखाती हूँ मैं आपको। तो ये देखिए हमारा है ना पूरा का पूरा पर्स बन के ना तैयार हो गया है और देखने में बहुत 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 प्यारा लग रहा है। ये आप खुद भी देख सकते हैं और रख के भी ये बहुत सुंदर लग रहा था। अगर मैं आपको इसे ना हाथ से दिखाऊं तो ये ये देखिए बहुत ही मतलब प्यारा ये बन के पूरा का पूरा तैयार हुआ है और देखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है।